ये चिकन रेसिपी सब स्टार्टर से ज़्यादा मज़ेदार है और इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ही delicious भी है। तो इस रेसिपी को चलिए बना लेते हैं। crispy chicken बनाने के लिए हम ले लेंगे सबसे पहले आधा किलो चिकन। चिकन को मैंने स्ट्रिप्स में लंबाई में काट लिया है। इस तरीके से आप काट के भी ले सकते हैं या फिर आप बना बनाया भी चिकन की शॉप से ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें चिकन को मैरिनेशन करना है। अदरक लहसुन का पेस्ट एक टेबल स्पून ऐड करेंगे और साथ ही इसमें डाल रही हूँ चिकन मसाला पाउडर एक टीस्पून। अगर चिकन मसाला पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, बट इससे टेस्ट अच्छा आता है। काली मिर्च का पाउडर एक टीस्पून ऐड करेंगे और साथ ही इसमें डाल देना हमें आधा चम्मच नमक। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। चिकन में डालना है एक चम्मच भरकर वाइट विनेगर सिरका, आधा चम्मच डार्क सोया सॉस इसमें डालेंगे। अगर नहीं है तो आप इसकी जगह एक चम्मच भरकर लाइट सोया सॉस डाल सकते हैं। एक अंडे की सफ़ेदी डालना है जिसे एग वाइट कहते हैं, और जर्दी को आप अलग कर ले जाओ, एग वाइट को आप सेपरेट कर ले। उसके बाद इसमें चिकन में डाल देना है। अच्छे से मैरिनेशन करेंगे, मिक्स करेंगे। प्रॉपर मिक्स होने के बाद जब इसमें कोटिंग अच्छे से लग जाएगी तो इन्हें रेस्ट करने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए हमें रखना है। चिकन को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं। अब इसकी एक अच्छी सी कोटिंग तैयार करते हैं। सबसे पहले एक बड़ा सा बॉल ले लेंगे और इसमें डालेंगे छः बड़े चम्मच मैदा, इससे बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और तीन बड़े चम्मच हम इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे, जिससे बहुत ही crispy chicken हमारा बनके रेडी होगा। तो यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लावर उसका आधा गुना लिया है और छः बड़े चम्मच मैंने मैदा और तीन चम्मच मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लावर लिया है। एक चम्मच इसमें चिकन मसाला ऐड करेंगे, अगर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करना है, आधा चम्मच इसमें डालेंगे क्रिस्पी बनाने के लिए सोडा ऐड करेंगे। अगर बेकिंग पाउडर है तो आप बेकिंग पाउडर डाल सकते हैं। दोनों में से जो भी अवेलेबल है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बट इससे बहुत क्रिस्पी बनेगा। तो अच्छी तरह से पहले इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें पानी ऐड करते हुए इनको धीरे धीरे मिक्स करते चली जाऊंगी, इसमें लम्स बिल्कुल ना रहे। अच्छे से यहाँ पर मिक्स हो चुका है। तकरीबन आधे से पौना कप इसमें मैंने पानी ऐड किया है और ये बिल्कुल परफेक्ट घोल तैयार हो चुका है। बैटर की आप थिकनेस देख सकते हैं। स्पून हम इसमें डिप करेंगे तो ये अच्छी तरह से स्पून को कोट कर ले। ऐसा बैटर हमें तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर बैटर अच्छे से तैयार हो चुका है। अब जो चिकन हमने मैरिनेशन करने के लिए रखा है वो बैटर में डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने मिक्स कर लिया है, बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। चिकन को अच्छे से कोट कर रहा है, बिल्कुल ये चिकन इसमें डिप हो जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चिकन के पीसेस को अच्छे से कोट कर लिया है। तो चलिए अब इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए सबसे पहले तेल डालेंगे कढ़ाई में।
तेल यहाँ पर अच्छी तरह से गर्म हो चुका है तो फ्लेम को हमें सबसे पहले हाई रखना है और चिकन के सारे पीसेस को तेल में डालकर अच्छे से थोड़ा सा फ्राई करेंगे। बस एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम में फ्राई करने के बाद इनको निकाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए एक से दो मिनट फ्राई हो चुका है और ये जो इस पर कोटिंग लगी हुई है चिकन में वो थोड़ा सा हार्ड हो चुका है। बस तेल से निकाल लेंगे और इनको साइड में रखेंगे। यहाँ पर आप देखिए चिकन की कोटिंग बहुत ही परफेक्ट है ना। इसी तरीके से आप भी बनाकर फ्राई करके रख लें। अब चलिए इसके सॉस बना लेते हैं। सॉस बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और ये तकरीबन वन टेबल स्पून के करीब तेल है। तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद इसमें डाल देना है हमें आठ से दस बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट कर ऐड करेंगे, तीन से चार हरी मिर्च ऐड करना है। Chicken Crispy बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी नहीं होता है, हल्का सा इसमें तीखे का फ्लेवर आता है, तो इसलिए मैंने दो ही मिर्च ऐड करी है। अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है। अदरक लहसुन को हमें इतना ही फ्राई करना है ये जब हल्की सी सॉफ्ट हो जाए, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। सॉफ्ट हो जाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार हरी प्याज। हरी प्याज ये छोटी छोटी होती है तो आप इसमें क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने इसमें तीन से चार हरी प्याज उसको काट के डाल दिया है स्लाइस करके, इससे बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है। तो प्याज को भी थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेना है एक से दो मिनट के लिए। और फ्लेम को यहाँ पर हमें लो ही रखना है, हल्की आंच में ये सारा प्रोसेस करना है। तो यहाँ पर प्याज, अदरक, लहसुन अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ स्लाइस में कैप्सिकम। रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा आप बढ़िया Chicken Crispy घर पे भी बना सकते हैं और जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होगी। अगर आपकी ये रेसिपी फेवरेट है तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च डालकर अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। अब इसमें डालेंगे सॉसेस। तो सबसे पहले टोमेटो केचप ऐड करेंगे one tablespoon. One tablespoon इसमें ऐड करेंगे चिली सॉस। तीखा और स्पाइसी फ्लेवर देने के लिए थोड़ा सा इसमें डालेंगे शेजवान चटनी वन टेबल स्पून। आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च का जो पेस्ट आता है ना वो भी डाल सकते हैं अच्छे कलर के लिए। आधा चम्मच इसमें डालेंगे डार्क सोया सॉस। थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन इसमें ऐड करेंगे, हरी प्याज, इससे बहुत बढ़िया सा फ्लेवर देगा और अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे। एक से दो मिनट फ्राई करने के बाद बहुत ज़्यादा सब्जियां फ्राई नहीं करना है, ये बिल्कुल नरम सी हो जाएगी और टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर एक चम्मच, चिकन मसाला पाउडर एक चम्मच ऐड करेंगे। आधा चम्मच इसमें नमक ऐड कर रहे हैं, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें डालें। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, थोड़ा सा सौटे कर लेना है। यहाँ पर मैंने फ्लेम को लो रखा है और यहाँ पर हमारा जो सॉस है थोड़ा सा तैयार हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे एक कप पानी, एक से आधा कप इसमें पानी डालें और सॉस बिल्कुल आपको इस तरीके से नज़र आएगा। इसकी थिकनेस आप ज़रूर ध्यान रखें।
बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। और यहाँ पर मैं सॉस को साइड में रख रही हूँ, आप चाहें तो फ्लेम को बंद कर सकते हैं। जो चिकन हमने पहले से फ्राई करके रखा था इसको दोबारा से हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे, बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर लाने तक। तो ये दोबारा से फ्राई करने के बाद बिल्कुल क्रिस्पी सा बन जाता है। तो ये चिकन हमारा क्रिस्पी सा रेडी हो चुका है। तो इनको सबसे पहले निकाल लेते हैं तेल से। अब सॉस की तरफ चलते हैं। फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। इसमें डाला है मैंने आधा चम्मच विनेगर और यहाँ पर मैंने एक बॉल में दो छोटे चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड किया है और पानी डालकर एक घोल बना लिया है। कॉर्नफ्लोर के घोल को हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे और अच्छे से स्टर कर लेंगे। ये बिल्कुल गाढ़ा सा सॉस रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन गार्निशिंग के लिए डालेंगे और जो हमने crispy chicken बनाकर रखा था वो डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा हम इन्हें पकाएंगे नहीं, ये बिल्कुल तैयार सा हो चुका है। मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब इन्हें गार्निशिंग करेंगे स्प्रिंग अनियन से और गर्मा गर्म डिश आउट करें। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई करें और जल्दी से बनाएं, जल्दी से खाएं। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Bye bye.